नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद। स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और जो है बज चुके हैं सुबह के साढ़े छह और आज है सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर, तो very good morning, very good cold morning to everyone. तो इतनी ठंडी के मौसम में भी सुबह जो है बिल्कुल चाय के कप के साथ या कॉफी के साथ जो है जुड़ गए होंगे हमारे साथ। तो बिल्कुल देख लेते हैं कि हमारे साथ साथ कौन-कौन कनेक्ट हो चुका है और जितने भी कैंडिडेट्स एस्पिरेंट्स हमारे साथ कनेक्टेड हैं, आप सभी से जो है रिक्वेस्ट है फटाफट सेशन को क्या कर देना है, आप जहां पे भी लिंक्ड है सेशन को क्या कर देना है, शेयर कर देना है, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है हमारे साथ जुड़ सकें। तो जल्दी से बता दो, वॉइस ऑडिबल है, वीडियो क्लियर है, is everything is okay, all set? और देख लेते हैं हमारे साथ साथ जो है कौन कौन कनेक्ट हो चुका है। शुरुआत करते हैं हमारे आज के हैशटैग से जो है I can I will, and yes definitely you can you will. Praveen sir very good morning, Shashi is here, Deepti ma'am जुड़ चुकी हैं, Jitendra sir, Santosh sir, Rahul sir, Vinay sir जुड़ चुके हैं, Suhani ma'am is here, Shubham Chauhan, Suman sir जो है जुड़ चुके हैं, Bhuvnesh Chauhan, Priya, Vishnu Pant, Sharad sir, very good morning to all of you भाई, थैंक यू सो मच। आप लोग भी जो है डियरेस्ट कैंडिडेट्स हो हमारे। ओके, विष्णु सर, अति, राजू, निखिल श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं, Preeti ma'am, Divyansh, Ghanshyam sir good morning, good morning, Uday sir जुड़ चुके हैं, ओम प्रकाश सर। तो फटाफट जो है सेशन को शुरुआत करते हैं। निखिल सर आ गए हैं, Jyoti ma'am is here, Abhishek sir, Karan ma'am, Karan sir is here, Prem sir जुड़ चुके हैं हमारे साथ। तो बिल्कुल जो है शुरुआत करते हैं हमारे आज के हैशटैग से जो है आई कैन आई विल. और बिल्कुल इसी जोश को मेंटेन रखना रहता है क्या पूरे दिन, क्योंकि कोई आपको मोटिवेट नहीं कर सकता, हम अंदर से खुद ब खुद क्या होता है मोटिवेटेड होते हैं। तो भाई इतने अच्छे मौसम में तो पढ़ना बनता है, बिल्कुल सो मत जाना, ठीक है ना। बहुत सारे लोग जो है मुझे पता है कि रजाई ओढ़ कर जो है ब्लैंकेट ओढ़ कर क्या देख रहे होंगे, सेशन को देख रहे होंगे, ठीक है। और बहुत सारे लोग जो है जिन्होंने एक्सरसाइज भी कर ली होगी, तो बिल्कुल थोड़ा बहुत अपनी हेल्थ की तरफ ध्यान देना है, क्योंकि यही है क्या होता है हेल्दी सीजन होता है जब हम अच्छी चीजें खा सकते हैं। इसके अलावा थोड़ा फिजिकल वर्कआउट क्या होता है रिक्वायर्ड रहता है। तो इंपॉर्टेंट डे से शुरुआत करेंगे। तो अकॉर्डिंग टू आवर लिस्ट आज कोई भी इंपॉर्टेंट डे नहीं है। अगर कोई इंपॉर्टेंट डे जो है पता चलता है तो बिल्कुल कल उसे क्या कर लिया जाएगा, डिस्कस कर लिया जाएगा। तो फटाफट जो है शुरुआत करते हैं आज के करंट अफेयर एनालिसिस से और पहली न्यूज की तरफ बढ़ते हैं भाई। Information and broadcasting minister Prakash Javadekar ji has congratulated Prasar Bharati CEO Shashi Shekhar Vempati on being elected as the vice president of Asia Pacific Broadcasting Union. तो एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर इलेक्ट हो गए हैं कौन? प्रसार भारती के सीईओ शेखर जो है शशि शेखर वेम्पति जी।
तो सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने प्रसार भारती के सीईओ शशि शेखर वेमपंती को एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के उपाध्यक्ष चुने जाने पर क्या दी है, बधाई दी है। तो कल ही जो है न्यूज निकल कर आई है। इंपॉर्टेंट क्या क्या रहेगा वो ये रहेगा कि शशि शेखर वेमपंती जी जो है वो प्रसार भारती के सीईओ है, जिन्हें इलेक्ट किया गया है as a vice president of the Asia Pacific Broadcasting Union. ठीक है, तो एशिया पैसिफिक की अपने आप में सबसे बड़ी ब्रॉडकास्टिंग यूनियन है जिसके वाइस प्रेसिडेंट नियुक्त किए गए हैं। थोड़ी सी इस न्यूज के बारे में और इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन जो है लार्जेस्ट ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन है वर्ल्ड में। ठीक है, ये जो इलेक्शन हुआ था ये हुआ था कल general assembly of the union में, जहां पर जो है इस मीटिंग को और इस इलेक्शन को वर्चुअली कंडक्ट किया गया था कोविड नाइनटीन की वजह से। तो बाकायदा जो है इलेक्शंस होकर जो है चुना जाता है। वेमपंती जी जो है उन्हें इलेक्ट किया गया है वाइस प्रेसिडेंट एबीयू का, एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का। कितने सालों के लिए इन्हें बनाया गया है? तो तीन सालों के लिए इन्हें बनाया गया है। बहुत सारी कंट्रीज से बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स थे जिन पे जो है इलेक्शन किया गया, उसके बाद जो है उन्हें चुना गया है। ठीक है, एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन जो है 1964 में बना था, एक प्रोफेशनल एसोसिएशन है ब्रॉडकास्टिंग ऑर्गेनाइजेशन का, जिसमें 286 मेंबर्स हैं, 57 कंट्रीज इन्वॉल्व हैं, बहुत सारी रीजन्स जो है वो इन्वॉल्व हैं। तो इतने सारे लोगों को क्या पहुंचाना, ब्रॉडकास्टिंग की सर्विसेज पहुंचाने के लिए काम करता है एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन, जिसके वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर चुन लिए गए हैं हमारे प्रसार भारती के सीईओ कौन, शशि वेमपंती जी। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं तो नेक्स्ट न्यूज आ रही है स्क्रीन पर। India signs one billion dollar loan agreement with New Development Bank for Atmanirbhar Bharat Abhiyan. Bharat ने एनडीबी के साथ एक अरब डॉलर के ऋण समझौते पर क्या किए हैं, हस्ताक्षर किए हैं। तो वन मिलियन डॉलर का लोन अग्रीमेंट जो है साइन किया है इंडिया ने, किसके साथ, न्यू डेवलपमेंट बैंक के साथ। किसके साथ साइन किया है भाई, न्यू डेवलपमेंट बैंक के साथ, जिसे ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक के तौर पर भी जाना जाता है। किसके लिए, आत्मनिर्भर भारत अभियान को आगे बढ़ाने के लिए इस अग्रीमेंट पर सिग्नेचर किए गए हैं इंडिया के द्वारा। अगर हम इस न्यूज के बारे में और इंफॉर्मेशन देखें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और न्यू डेवलपमेंट बैंक ने ध्यान रखना 1000 मिलियन डॉलर जो है वो प्रोवाइड करेगा as a support to Atmanirbhar Bharat Abhiyan through the MNREGA scheme. ठीक है ना, तो नेशनल डेवलप न्यू डेवलपमेंट बैंक की अगर हम बात करें तो वो इसमें हेल्प करेगा इंडिया की। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने ये कहा है कि ये जो प्रोग्राम रहेगा ये सपोर्ट करेगा गवर्नमेंट को जो एडवर्स इकोनॉमिक इंपैक्ट है कोविड नाइनटीन पैंडेमिक का। इसके अलावा इकोनॉमी को कैसे रिकवर किया जाए रूरल एरियाज में, ग्रामीण इलाकों में, through national resource management works. ठीक है, एनआरएम के थ्रू जो है कैसे इसे आगे बढ़ाया जाए, मतलब मनरेगा की एक्टिविटीज को कितनी तेजी से आगे बढ़ाया जाए जिससे गांव के इलाकों के लोगों की जीवन शैली को कोविड नाइनटीन की वजह से जो लॉस हुआ है उसे सुधारा जा सके। ठीक है ना, तो कोविड उन्नीस का जो इम्पैक्ट पड़ा है उसके लिए इस अग्रीमेंट पर क्या किया गया है, साइन किया गया है। अगर हम बात करें तो प्रोग्राम ने ये कहा है कि रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारना है, ठीक है, relating to NRM natural resource management के थ्रू।
ये जो अग्रीमेंट ये साइन हुआ है joint secretary in department of economic affairs जो बलदेव पुरुषोत्तम है और vice president of chief operations officer new development bank के, इन दोनों के बीच में इस अग्रीमेंट पर क्या हुआ है, साइन हुआ है। तो ध्यान रखना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और एनडीबी ने मिलकर वन बिलियन डॉलर का लोन अग्रीमेंट साइन किया है आत्मनिर्भर भारत अभियान के लिए, ठीक है ना। तो मनरेगा स्कीम के थ्रू ग्रामीण इलाकों में क्या पहुंचाई जाएंगी, सर्विसेज पहुंचाई जाएंगी, जिसमें रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाया जा सके कोविड उन्नीस का जो इम्पैक्ट हुआ है उससे बचने के लिए। मनरेगा का फुल फॉर्म क्या है? Mahatma Gandhi national rural employment generation scheme. Mahatma Gandhi national rural employment generation scheme. मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में ये लिखकर बता दो कि भाई मनरेगा, ठीक है, पहले ये नरेगा हुआ करता था, मनरेगा की शुरुआत जो है कौन से वर्ष में हुई थी, फटाफट कहाँ लिखकर बताना है कमेंट बॉक्स में। Mahatma Gandhi national rural employment generation scheme की शुरुआत जो है वो कब की गई थी। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं तो SAIL, Steel Authority of India Limited gets Golden Peacock Environment Management Award. SAIL को Golden Peacock Environment Management Award से नवाजा गया है। तो Steel Authority of India one of the Maharatna companies है, ठीक है, हमारे देश की। और स्टील की बात करें, Steel Authority of India Limited की, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है, न्यू दिल्ली में लोकेटेड है, जिसे Golden Peacock Environment Management Award दिया गया है एनवायरमेंट में हेल्प करने के लिए। मतलब इसने अपनी एक्टिविटीज को ऐसे रखा है कि कहीं ना कहीं जो है कार्बन एमिशन और एनवायरमेंट को बहुत ज्यादा इफेक्ट जो है वो नहीं पड़ता। अब सीधी सी बात है कि कंपनीज हैं तो कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियल पोल्यूशन तो रहेगा ही, लेकिन फिर भी जो है इसने बहुत मिटिगेट करने की कोशिश की है, बहुत कम करने की कोशिश की है। उस वजह से सेल को golden peacock environment management award से नवाजा गया है। अगर हम बात करें तो ये अवार्ड जो है स्टील सेक्टर में दिया गया है किसको, सेल को, Steel Authority of India Limited को, जिसका नाम है golden peacock environment management award 2020 का। अगर हम बात करें सेल की, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन जिनका नाम क्या है, अनिल कुमार चौधरी जी हैं, उन्होंने ये कहा है, उन्होंने ये कहा है कि जो कंपनी है, मतलब जो सेल है, वो सक्सेसिव दो सालों से इसकी क्या रही है, विजेता रही है। अगर हम बात करें तो पिछली बार भी जो है सेल कहीं ना कहीं जो है top most Steel Authority of India Limited top most companies में से रही, जिसे गोल्डन पीकॉक अवार्ड से नवाजा गया है। एनवायरमेंटल इश्यूज से कैसे डील करना है, ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज से कैसे बचना है, ठीक है, एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस कैसी रही है किस कंपनी की, उसको देखते हुए सर्टन बेंचमार्क्स डिसाइड किए जाते हैं। उसके बाद किसे चुना गया है, Steel Authority of India Limited को चुना गया है कि कैसे कैसे ये एनवायरमेंटल इश्यूज को कंसिडर करती है और क्लाइमेट चेंज में कहीं ना कहीं जो है क्या कर रही है, मदद कर रही है और बहुत ज्यादा इंडस्ट्रियल पोल्यूशन नहीं कर रही है। तो उस वजह से गोल्डन पीकॉक अवार्ड से नवाजा गया है कौन, SAIL, Steel Authority of India Limited. ध्यान रखना हेडक्वार्टर कहां पर है, न्यू दिल्ली में है, महारत्न कंपनी है और चेयरमैन का नाम क्या है, अनिल कुमार चौधरी जी हैं। चेयरमैन का नाम क्या है, अनिल कुमार चौधरी जी हैं।
विशाल सर का एनटीपीसी का एग्जामिनेशन है। विशाल सर पहली बात तो जनवरी से लेकर पूरे current affairs जो है वो कवर अप करने हैं, ठीक है। जनवरी से लेकर अभी तक एक बार पूरा आपको रिवाइज करना पड़ेगा। और संडे को मतलब 20 दिसंबर को जो 6 घंटे की क्लास चलेगी मॉर्निंग 6 से 12, उसमें मैं जनवरी से लेकर अभी तक के पूरे current affairs जितने इंपॉर्टेंट है वो सब क्या कर लूंगी डिस्कस, और प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स को सॉल्व करना क्या करना है विशाल सर बिल्कुल स्टार्ट कर देना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मेल्स आने लग गए हैं किसकी तरफ से, Railway की तरफ से, तो जल्दी जो एडमिट कार्ड रिलीज होने की फेज में आगे बढ़ रहे हैं। Very good morning Archana ma'am, Prashant sir good morning, ठीक है। निशा मैम कुछ पूछना चाहते हो, क्या पूछना चाहते हो निशा मैम? आपका कमेंट ऊपर चला गया, बिल्कुल निशा मैम फिर से जो है एक बार कमेंट कर दो please. Okay yes Vishal sir को हम सबकी तरफ से भाई ऑल द बेस्ट, बढ़िया से जिनका भी एग्जामिनेशन है बढ़िया से दीजिएगा। चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं और अगली न्यूज आ रही है स्क्रीन पर। Government of India and World Bank sign 400 US dollar million project to protect India's poor and vulnerable from the impact of COVID 19। Bharat सरकार और विश्व बैंक कोविड 19 के प्रभाव से भारत के गरीब और कमजोर लोगों को बचाने के लिए 400 मिलियन डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किया है। तो अभी हमने एनडीबी की बात की थी, न्यू डेवलपमेंट की बात की थी, अब आ गया है कौन पिक्चर में, वर्ल्ड बैंक आ गया है, विश्व बैंक आ गया है, जिसने भारत सरकार के साथ जो है 400 मिलियन यूएस डॉलर के प्रोजेक्ट पर क्या किए हैं, साइन किए हैं, जिसमें देश के गरीब और कमजोर लोगों को बचाने के लिए क्या किया जाएगा, काम किया जाएगा। क्योंकि कोविड उन्नीस की वजह से जो है शहरों में जितने लोग इफेक्टेड है, कहीं ना कहीं गाँव में भी उतने लोग इफेक्टेड है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि शहरों में ज्यादा लोग इफेक्टेड है as compare to rural areas में, क्योंकि वो लोग एग्रीकल्चर पर थे, कहीं ना कहीं उन्होंने तो अपने जीवन यापन कर लिया। हाँ, जो माइग्रेशन कर रहे हैं, पलायन कर रहे हैं, उनके लिए जो है सबसे टफ सिचुएशन रही है। बाकी शहरों में भी लोगों के हालात जो है वो बहुत ही खराब है, ठीक है ना। तो अभी जो है वर्ल्ड बैंक ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ जो साइन किया है 400 मिलियन प्रोजेक्ट का, वो इंडिया पुअर और वल्नरेबल को कैसे जो है कोविड उन्नीस के इंपैक्ट से बचाना है, उसके लिए इस अग्रीमेंट पर क्या किया गया है, साइन किया गया है। चलो चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। Union minister of external affairs, union minister of external affairs Nisha ma'am एक बार जो इसे रीचेक कर लेंगे, आई थॉट वो एनडीबी के साथ ही है, ठीक है ना। तो एक बार बिल्कुल इसे निशा मैम चेक करके जो है टेलीग्राम चैनल पर क्या कर दूंगी मैं, पोस्ट कर दूंगी बिल्कुल। Union minister of external affairs doctor S Jaishankar laid the foundation stone of 6 squash courts at Major Dhyanchand National Stadium in the presence of Union Minister of Youth Affairs and Sports Kiren Rijiju in New Delhi. केंद्रीय विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने नई दिल्ली में केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री श्री किरण रिजिजू जी की उपस्थिति में मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में छह स्क्वैश कोर्ट की आधारशिला रखी है। तो मेजर ध्यानचंद जो नेशनल स्टेडियम है, ठीक है, मेजर ध्यानचंद जी की बात करें तो जो हॉकी के जादूगर कहे जाते हैं, जिनके उपलक्ष्य में नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया जाता है कब? ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को श्रवण सर, बिल्कुल आपका तो नाम ही इतना अच्छा है श्रवण सर, ठीक है, तो ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को जो है नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया जाता है मेजर ध्यानचंद जी के उपलक्ष्य में। और मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम जो लोकेटेड है न्यू दिल्ली में, वहां पर छह स्क्वैश कोर्ट्स बनेंगे, ठीक है ना। तो जो स्क्वैश गेम है उसके लिए भी क्या किया जाएगा, उसे भी बढ़ावा दिया जाएगा। तो union minister of external affairs जो है एस जयशंकर जी, उन्होंने ये आधारशिला रखी है और मौजूद रहे कौन? Union minister of youth affairs and sports Kiren Rijiju ji जो है बिल्कुल पूरी तरीके से क्या रहे, मौजूद रहे। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं तो भाई अगर मैं बात करूं तो कल से व्हाट्सएप पे सबने चेक कर लिया होगा, WhatsApp payment is live with SBI, HDFC and Axis bank. WhatsApp payment SBI, HDFC और एक्सिस बैंक के साथ पूरी तरीके से लाइव हो चुका है। तो व्हाट्सएप में जो है एक नया ऑप्शन आने लग गया है, आप यूपीआई के द्वारा फंड भी क्या कर सकते हो, अब ट्रांसफर कर सकते हो। तो बिल्कुल जो है आप लिंक कर सकते हो अपने बैंक अकाउंट को किसके साथ, व्हाट्सएप यूपीआई के साथ। अगर हम बात करें यूपीआई की यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस की, तो यूपीआई एक ऐसी सर्विस है जिसकी शुरुआत किसने की भाई, एनपीसीआई ने की थी। जिसकी शुरुआत किसने की थी, national payment corporation of India ने की थी। तो अब जो है आप यूपीआई के द्वारा व्हाट्सएप से भी फंड ट्रांसफर कर सकते हो। अभी जो है SBI, एचडीएफसी और एक्सिस बैंक के साथ व्हाट्सएप पेमेंट क्या हुआ, लाइव हुआ है। अच्छा, कल मैंने जो इसे चेक करके देखा तो बहुत सारे बैंक्स की क्या आ रही है वहां पे लिस्ट आ रही है, लेकिन कुछ ही बैंक्स जो हैं अभी क्या हुए हैं, एक्टिव हुए हैं। तो अगर आपका SBI, एचडीएफसी या एक्सिस बैंक में खाता है तो बिल्कुल आप जो है पहले चरण में फंड ट्रांसफर कर सकते हो किसके द्वारा, यूपीआई के द्वारा। तो व्हाट्सएप ने एक नई फैसिलिटी स्टार्ट कर दी है जिससे डिजिटल पेमेंट्स को और क्या मिलेगा, बढ़ावा मिलेगा, ठीक है। शिवम सर, अच्छा व्हाट्सएप पेमेंट की बात कर रहे हो शिवम सर, देखो बाकी सारी चीजें तो वैसी ही चल रही थी, मतलब आप जो है लिंक कर रहे थे अकाउंट को, फिर उसके बाद जैसे यूपीआई से फंड ट्रांसफर करते समय आपसे ओटीपी और पिन मांगता है, तो जो है चीजें क्लियर हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं सेफ है क्योंकि पीयर टू पीयर बेसिस कहा गया है। जैसे हम कहते हैं ना कि व्हाट्सएप की रिकॉर्डिंग को क्या नहीं किया जा सकता, आ, कहीं पे भी क्या नहीं किया जा सकता, उसे रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता। तो देखना बहुत सारे लोग व्हाट्सएप कॉल भी करते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं सेफ तो रहेगा ही रहेगा। तो बिल्कुल अब आप लोग जो है यूपीआई के द्वारा व्हाट्सएप के भी फंड ट्रांसफर कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो एक इंपॉर्टेंट इंडेक्स रिपोर्ट निकल कर आई है और वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है क्या, human development index. Human development index HDI, मानव विकास सूचकांक की जो है रिपोर्ट आ चुकी है, जो यूएनडीपी निकालता है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम हर साल निकालता है। और इंडिया जो है वो दो प्लेसेस जो है वो क्या हो गया है, नीचे आ गया है।
जो इंडिया का रैंक 129 हुआ करता था, अब इंडिया का रैंक जो है 131 आ गया है 189 कंट्रीज में। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की रिपोर्ट आ गई है यूएनडीपी की, अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपको साल भर देखने को मिलेगा जब तक अगली रिपोर्ट नहीं आ जाती एचडीआई की। तो इंडिया जो है 131 प्लेस पर रहा है यूएनडीपी की रिपोर्ट पर 189 कंट्रीज में। अब ये मानव विकास सूचकांक होता क्या है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स होता क्या है और इसे कैलकुलेट कैसे किया जाता है, उसके बारे में जो है आप बात करते हैं, ठीक है ना। प्रवीण सर, हो सकता है कि कुछ इश्यू हो, यहाँ से तो नेटवर्क इश्यू नहीं है, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स रिपोर्ट जो आई है 2020 की, उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। नाम दिया गया है the next frontier human development and anthropocene. ये रिपोर्ट जो है निकालता है UNDP, United Nation Development Programme. कौन निकालता है? यूएनडीपी निकालता है, United Nation Development Programme. India का जो स्कोर रहा है वो रहा है 0.645 और इंडिया का रैंक रहा है 131, कितनी कंट्रीज में? 189 कंट्रीज में, ठीक है। अगर हम बात करें तो नॉर्वे ने इस लिस्ट को क्या कर लिया है, टॉप कर लिया है, जिसका स्कोर रहा है 0.957, ठीक है। दूसरे प्लेसेस की अगर हम बात करें तो ग्रैब्ड किया है कंट्रीज ने आयरलैंड और स्विट्जरलैंड जो है ये सेकेंड और थर्ड प्लेस पर रही हैं। अगर हम बात करें कि ये जो रैंक है, ठीक है, ये जो रैंक है ये प्रोवाइड किया गया है जो 2019 का पूरा का पूरा डेटा था उस पर बेस्ड ये रैंक रहेगा। इंडिया जो थी वो 2019 में ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में मानव विकास सूचकांक में 129 रैंक पर थी। इस बार इंडिया जो है दो प्लेसेस स्लिप हुई है और कितने रैंक पर आ गई है, 131 रैंक पर। अगर हम बात करें ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की, मानव विकास सूचकांक की, तो ध्यान रखना कि ये बेस्ड रहता है तीन क्राइटेरियाज पर, ठीक है। तीन क्राइटेरियाज पर जो है इसे क्या किया जाता है, वैल्यू को कैलकुलेट किया जाता है। पहला, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, कितना कौन जी रहा है, ठीक है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी है, कितने सालों तक है। Education and per capita income, education और पर कैपिटा इनकम प्रति व्यक्ति आय पर बेस्ड रहता है। और तीसरी की बात करें अगर हम, तो ये हो गए लाइफ एक्सपेक्टेंसी, एजुकेशन और पर कैपिटा इनकम, ये तीन क्राइटेरिया हो गए जिस पर बेस्ड रहता है। लेकिन एक बात जो इंपॉर्टेंट रही वो ये रही, ध्यान रखना, 2020 की जो एचडीआई की रिपोर्ट आई है उसमें एक और इंडेक्स को इंक्लूड किया गया है एक्सपेरिमेंट के तौर पर, और वो रहा है कौन सा, प्लानिटरी मेजर्स। प्लानिटरी मेजर्स का मतलब है कि ऐसी कंट्रीज को जो है रैंकिंग दी गई है जिनका कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन और मटेरियल फुटप्रिंट जो है जिन्होंने कम रिलीज किया है। तो CO2 emission, carbon dioxide emission जो है वो कंट्रीज की तरफ से कम रही है, मतलब वो एनवायरनमेंट में भी क्या कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, उस पर भी कंट्रीज को क्या दी गई है, मार्किंग दी गई है। तो ये एक एक्सपेरिमेंट के तौर पर नया इंडेक्स, नया मेजरमेंट का क्राइटेरिया क्या किया गया, जोड़ा गया, जिसे नाम दिया गया क्या, प्लानिटरी मेजर्स।
ठीक है, यहाँ प्लानिटरी प्रेशर्स मतलब प्लैनेट को बचाने के लिए कंट्रीज जो है कितना प्रेशर लगा रही हैं अपनी तरफ से। तो वैसे एचडीआई तीन क्राइटेरिया पर जो है क्या किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, एजुकेशन और प्रति व्यक्ति आय पर कैपिटा इनकम। 2020 की बात करें तो ये थर्टीएथ नंबर की एनिवर्सरी रही, तीसवीं एनिवर्सरी रही जब फर्स्ट ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की रिपोर्ट जो है वो आई थी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इंडिया का रैंक हमने कहा कितना रहा, 131। टॉप किस कंट्री ने किया है, तो टॉप किया है भाई किसने, नॉर्वे ने। टॉप किस कंट्री ने किया है, नॉर्वे ने किया है। दूसरे नंबर पर कौन सी कंट्री रही, आयरलैंड। तीसरे नंबर पर रही कौन सी, स्विट्जरलैंड। अगर हम बात करें सबसे लास्ट 189 कंट्रीज कौन सी रही, नाइजीरिया। मतलब अगर हम बात करें तो कौन सी रही, नाइगर रही, जिसका जो है एचडीआई मानव विकास सूचकांक सबसे कम है। ठीक है, तो इंडिया कहीं ना कहीं दो रैंक जो है स्लिप हुआ है, ये कंसर्न का मैटर रहेगा, लेकिन ये इंपैक्ट जो है कोविड के उन्नीस से जो है देखने को मिला है कहीं ना कहीं। अगर हम बात करें कि ये जो रिपोर्ट है इसमें ये कहा गया है कि इंडिया का ग्रॉस नेशनल इनकम जो है वो भी क्या हुआ है, कहीं ना कहीं डाउन हुआ है। इसके अलावा मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट कैटेगरी पर है इंडिया, क्योंकि ये जो इंडिया का स्कोर आया है ये बताता है कि मीडियम एचडीआई है देश में। ठीक, अब अगर हम बात करें तो एचडीआई जो है वो कहीं ना कहीं जो स्कोर है वो इंक्रीज हुआ है इंडिया का। लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ भी इंक्रीज हुई है 11.8 इयर्स, मतलब कितने सालों तक कौन जी रहा है। अगर हम बात करें मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग की तो वो भी इंक्रीज हुई है इंडिया के 3.5 इयर्स, मतलब कितने बच्चे जो है कितने समय तक स्कूल में जाते हैं। ठीक है, एक्सपेक्टेड ईयर्स ऑफ स्कूलिंग जो है वो भी इंक्रीज हुई है 4.5 इयर्स की बात करें तो कहीं ना कहीं स्कोर तो इंडिया का क्या हुआ, इंप्रूव हुआ है, लेकिन बाकी कंट्रीज ने और क्या कर लिया है, इंप्रूवमेंट कर लिया है। ठीक, <clears throat> अगर हम बात करें तो इंडिया जो है टॉप थ्री कंट्रीज में रहा जहां पर सबसे कम अनएम्प्लॉयमेंट रेट रहा और हाई नंबर ऑफ सीट्स जो है वो हेल्ड की गई किसके द्वारा, विमेन के द्वारा लोकल गवर्नेंस में। ऐसी रिपोर्ट में इंडिया जो है वो टॉप थ्री कंट्रीज में बिल्कुल मौजूद रहा, क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है इस समय बहुत सारी कंट्रीज में और ज्यादा है, फिर भी इंडिया जो है अभी तक इससे जो है कहीं ना कहीं अछूता रहा है, क्योंकि बाकी कंट्रीज में इसका इंपैक्ट बहुत ज्यादा देखने को मिला। सितंबर 17 2020 में ध्यान रखना, इंडिया जो है 116 पोजीशन पर रहा अमंग 174 कंट्रीज। जो ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स की रिपोर्ट आई थी जिसे किसने रिलीज किया था, वर्ल्ड बैंक ने रिलीज किया था। ठीक है ना, तो ये मानव जो है पूंजी सूचकांक रहता है, ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स की रिपोर्ट थी जो सितंबर 2020 में आई थी, जिसमें इंडिया का रैंक 116 नंबर पर रहा था 174 कंट्रीज में। ठीक है, और अगर हम बात करें यूएनडीपी की, जो एचडीआई रिपोर्ट निकालता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट निकालता है, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है भाई, न्यूयॉर्क में है यूएनडीपी का, और इसके एडमिनिस्ट्रेटर या हेड है कौन, अचिम स्टेनर। इसके एडमिनिस्ट्रेटर या हेड है कौन, अचिम स्टेनर। तो यूएनडीपी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट रहेगा। लास्ट में जिसकी बात करें तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया का रैंक 31 रहा है। कितनी मेंबर कंट्रीज में? 189 मेंबर कंट्रीज में। टॉप किसने किया है? नॉर्वे ने। और सबसे नीचे कौन सी कंट्री रही है अगर हम बात करें तो वो नाइगर रही है। नेक्स्ट अगर हम अगली न्यूज की बात करें तो BPCL Bharat petroleum corporation limited और SBI कार्ड ने मिलकर एक नया क्रेडिट कार्ड जो है वो लॉन्च कर दिया है। आप स्क्रीन पर देख सकते हो, जिसका नाम है BPCL SBI Octane card for consumers who spend significant amount on fuel. BPCL SBI card Octane एक नया तरीके का क्रेडिट कार्ड रहेगा जो उन उपभोक्ताओं के लिए जो ईंधन पर महत्वपूर्ण राशि खर्च करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कंज्यूमर्स हैं जो अमाउंट ऑफ फ्यूल बहुत ज्यादा क्या करते हैं, यूटिलाइज करते हैं, बहुत दूर दूर तक क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं अपनी गाड़ियों से। तो बीपीसीएल और SBI कार्ड ने मिलकर उनके लिए एक नए तरीके का क्या निकाल दिया है, क्रेडिट कार्ड निकाल दिया, जिसका नाम क्या है, बीपीसीएल SBI ऑक्टेन कार्ड, जिसका नाम क्या है, बीपीसीएल SBI ऑक्टेन कार्ड, ठीक है ना। <clears throat> नेक्स्ट अगर हम बात करें इसी न्यूज के बारे में तो 15 दिसंबर की ये न्यूज है जिसमें SBI कार्ड, ठीक है, और SBI पेमेंट सर्विसेज लिमिटेड जिसे SBI कार्ड कहा जाता है और भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड दोनों ने मिलकर बीपीसीएल SBI कार्ड ऑक्टेन निकाला है, जो एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड रहेगा। इस क्रेडिट कार्ड के जरिए जो है बहुत सारे ऑफर्स दिए जाएंगे कस्टमर्स को जो फ्यूल में बहुत ज्यादा पैसा क्या करते हैं, खर्च करते हैं। ठीक, अगर हम बात करें अगर हम बात करें किसकी, SBI कार्ड की, तो SBI कार्ड का हेडक्वार्टर ध्यान रखना कहां पर है, गुड़गांव मतलब गुरुग्राम हरियाणा में है। और सीईओ कौन है, अश्विनी कुमार तिवारी जी हैं। कौन है सीईओ? अश्विनी कुमार तिवारी जी हैं। ठीक, अगर हम बात करें बीपीसीएल की, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड की, तो इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, मुंबई महाराष्ट्र में है बीपीसीएल का। और इसके सीएमडी कौन है, के पद्माकर है। इसके सीएमडी कौन है, के पद्माकर है। तो ध्यान रखना है बीपीसीएल ने SBI कार्ड के साथ मिलकर BPCL SBI Octane card launch किया है, क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है ऐसे कंज्यूमर्स के लिए जो फ्यूल पर बहुत ज्यादा क्या करते हैं, खर्च करते हैं। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं, Norway signs MOU with clean Ganga mission for development of sludge management framework in India. Norway Bharat में कीचड़ प्रबंधन ढांचे के विकास के लिए स्वच्छ गंगा मिशन के साथ समझौते ज्ञापन पर उसने क्या कर लिए हैं, हस्ताक्षर कर लिए हैं। तो नॉर्वे के साथ जो है एमओयू साइन हुआ है क्लीन गंगा मिशन का कि स्लज मैनेजमेंट कैसे किया जा सके, ठीक है, क्योंकि हम देखते हैं कि गंगा को क्लीन करना अपने आप में बहुत ही बड़ा टास्क है, तो उसके लिए जो है कीचड़ प्रबंधन ढांचे के विकास के लिए जो है कैसे कैसे उसे रीयूटिलाइज किया जा सके, क्या क्या काम ऐसे किए जा सके, उसके लिए नॉर्वे ने ये अग्रीमेंट पर क्या किया है, साइन किया है। अगर हम बात करें तो ये अग्रीमेंट जो है साइन हुआ है किसके द्वारा, Norwegian Institute of Bio Economic Research के द्वारा जो है ये अग्रीमेंट क्या किया गया है, साइन किया गया है किसके साथ, National Mission for Clean Ganga के साथ। और इस न्यूज के बारे में थोड़ी सी बात करें, 10 से लेकर 15 दिसंबर तक 5 दिन का जो है वर्चुअल सम्मेलन चला है, fifth India water impact summit, ठीक है, जिसे IWIS कहा गया, इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट, जिसे ऑर्गेनाइज किया था national mission for clean Ganga and centre for Ganga river basin management and study, जिसे सी गंगा कहा जाता है। इस बार की जो थीम दी गई थी वो थीम क्या दी गई थी? Arth Ganga river conservation synchronised development, Arth Ganga इस बार की थीम दी गई थी। अगर हम बात करें कि ये जो सम्मेलन हुआ है इसका इनॉग्रेशन किसने किया था, तो no doubt union minister of Jal Shakti कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत जी, उन्होंने इसका इनॉग्रेशन किया था। कौन सा समिट था? इंडिया वाटर इंपैक्ट समिट था। पांचवा पांच दिन का ये सम्मेलन था जिसकी थीम क्या थी? अर्थ गंगा थीम थी। ये जो सम्मेलन रहा इसमें इंटरेक्शन हुआ, बहुत सारे ग्लोबल इन्वेस्टर्स आए, स्टेक होल्डर्स आए जो वाटर सेक्टर से रिलेटेड थे, कैसे कैसे वाटर और रिवर मैनेजमेंट किया जा सके उस पर यह पूरा का पूरा जो था सम्मेलन क्या रहा था, बेस्ड रहा था। अगर हम बात करें तो इसी सम्मेलन में इसी सम्मेलन में Norwegian institute of biochemic research जो है उसने बायो इकोनॉमिक रिसर्च जो है जिसे नीबियो कहा जाता है उसने एमओयू साइन किया है सी गंगा के साथ, मतलब किसके साथ? Centre for Ganga river basin management और स्टडीज के साथ, कि स्लज मैनेजमेंट फ्रेमवर्क को कैसे सुधारा जाए, कीचड़ प्रबंधन को कैसे जो है सुधारा जाए, कहां पर? गंगा में। अगर हम बात करें ये गंगा रिवर मैनेजमेंट बेसिन की, सी गंगा की, तो ये जो है थिंक टैंक है एनएमसीजी का। एनएमसीजी क्या है? National mission for clean Ganga के अंदर ये काम करता है, जिसे 2016 में बनाया गया था, जो जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? आईआईटी कानपुर में इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है और जिसके फाउंडिंग हेड कहे जाते हैं विनोद तारे जी। अगर हम बात करें तो नॉर्वेजियन सोसाइटी के साथ जो है अग्रीमेंट साइन हुआ है, तो नॉर्वे की कैपिटल क्या है भाई? ओस्लो है, और नॉर्वे की करेंसी क्या है? क्रोन है। नॉर्वे की अगर हम बात करें प्राइम मिनिस्टर की तो उनका नाम एर्ना सोलबर्ग है, और ambassador of India to Norway कौन है? बाला भास्कर जो है वो है, ठीक है ना। तो अर्थ गंगा जो है इसकी थीम इंपॉर्टेंट रहेगी। इसके अलावा जो है किसके साथ इस अग्रीमेंट पर साइन हुआ है, तो वो कौन सी कंट्री है? नॉर्वे के साथ स्लज मैनेजमेंट पर, ठीक है ना, कि कीचड़ प्रबंधन विकास को कैसे सुधारा जाए उसके लिए क्या हुआ है, अग्रीमेंट साइन हुआ है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगली न्यूज की तरफ बढ़े, UNEP announces 2020 champions of the earth award. UNEP ने 2020 champions of the earth award की क्या कर दी है, घोषणा कर दी है। यूनिप क्या है? यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम है। तो ऐसे लोग जिन्होंने एनवायरमेंटल पोल्यूशन और एनवायरमेंट से रिलेटेड, पर्यावरण से रिलेटेड काम किए हैं, उन्हें इस अवार्ड से नवाजा गया है। और अब बहुत सारे लोगों को स्क्रीन पर देख पा रहे हो, ठीक है, अलग अलग कैटेगरीज में इस अवार्ड को दिया गया है। पहली बात अगर हम करें एंटरप्रेन्योर विजन के लिए, ठीक है ना, एंटरप्रेन्योर विजन के लिए मिंडी लूबर को इस अवार्ड से नवाजा गया। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया एनवायरमेंट के केस में रॉबर्ट बुलियार्ड को। इंस्पिरेशन एंड एक्शन अवार्ड दिया गया है निमोन्टे को।
इसके अलावा हम बात करें तो फ्रैंक बनीरामा को जो है अवार्ड से नवाजा गया, याकूब सोडोवो को इस अवार्ड से नवाजा गया। तो ऐसे जो है कितनी कैटेगरीज आपको दिख रही हैं, छह कैटेगरीज दिख रही हैं जिसमें इस अवार्ड को दिया गया है। अगर हम बात करें इस अवार्ड की तो ध्यान रखना इसकी शुरुआत जो हुई थी champions of the earth award की 2005 में हुई थी, 2020 का ये अवार्ड है। अगर हम बात करें तो ये अवार्ड जो है, ये अवार्ड जो है पांच कैटेगरीज में दिया जाता है। पहला life time achievement, inspiration and action, policy leadership, entrepreneurship vision, science and innovation. ठीक है, तो इस बार जो है छह इंडिविजुअल्स को इस अवार्ड से क्या किया गया है, नवाजा गया है। अगर पॉलिसी लीडरशिप की बात करें तो ये अवार्ड दिया गया है फ्रैंक बनीरामा को, जो प्राइम मिनिस्टर है कहाँ के, फिजी के। इंस्पिरेशन और एक्शन के लिए दो लोगों को अवार्ड दिया गया है, याकुम सवाडोगो और निमोंटे को। ठीक है ना, तो और साइंस और इनोवेशन के लिए ये अवार्ड दिया गया है फैबियम को, और एंटरप्रेन्योर विजन के लिए ये अवार्ड जो है दिया गया है मिंडी लूबर को, जो एक अमेरिकन सोशल एंटरप्रेन्योर है। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजे गए हैं रॉबर्ट बुलियार्ड, जो एक अमेरिकन स्कॉलर हैं। तो पांच कैटेगरीज में इस अवार्ड को दिया जाता है। इस बार छह लोगों को इस अवार्ड से नवाजा गया है क्योंकि इंस्पिरेशन एंड एक्शन में दो लोगों को अवार्ड दिए गए हैं। तो United Nation Environment Programme champions of the earth award देता है, जिसमें पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर्स के लोग शामिल होते हैं, जिसने इन्वायरमेंटल में जो है पर्यावरण में जो है एक पॉजिटिव इंपैक्ट लाने की क्या की है, कोशिश की है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं और अगली न्यूज आ रही है, किरण मैम बिल्कुल जो है आपका कमेंट जो है अब दिखाई दे रहा है मुझे। Amish Tripathi second non fiction book title Dharma decoding the epics for a meaningful life to release on twenty of December. Amish Tripathi की जो है दूसरी नॉन फिक्शन बुक जो है वो लॉन्च हो रही है दिसंबर में, जिसका नाम है क्या, Dharma decoding the epics for a meaningful life. ये जो बुक है अमीश त्रिपाठी की, ये दूसरी नॉन फिक्शन बुक है। भाई एक फिक्शन बुक होती है, एक नॉन फिक्शन बुक होती है। तो फिक्शन बुक्स कौन सी होती हैं? फिक्शन बुक्स जो इमेजिनेशन पर बेस्ड होती हैं, ठीक है ना, जो हम सोच बना लेते हैं इमेजिनेशन उस पर बेस्ड होती है। और नॉन फिक्शन बुक्स जो है वो क्या होती है, रियल जो है स्टोरीज पर बेस्ड होती हैं। ठीक है, तो धर्मा नाम की जो है एक बुक जो है रिलीज होगी 28 दिसंबर को, किसकी, अमीश त्रिपाठी की। अगर हम बात करें अमीश त्रिपाठी की, तो अमीश त्रिपाठी की जो है अगर हम बात करें 2017 में एक और नॉन फिक्शन बुक आई थी, बहुत सारे लोगों ने पढ़ी हुई होगी, इम्पोर्टल इंडिया। ठीक है, ये जो बुक है ये रिलीज होगी Dharma decoding the life for a meaningful. ये जो बुक है ये 28 दिसंबर को लॉन्च होगी और ये अमीश ने अपनी बहन भावना रॉय के साथ मिलकर लिखी है। ठीक है, ये बुक जो है ये डिस्क्राइब कर रही है हिंदू एपिक्स रामायण और महाभारत को मॉडर्न वर्ल्ड से क्या कर रही है, डिपिक्ट कर रही है। तो रामायण और महाभारत के लेसन्स को जो है क्या किया गया है, शामिल किया गया है। नाम है Dharma decoding the epics for a meaningful life और किसकी बुक है ध्यान रखना, अमीश त्रिपाठी की बुक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो three day long migratory bird festival conducted in Bhagalpur Bihar. Bhagalpur Bihar में आयोजित किया गया तीन दिवसीय प्रवासी पक्षी महोत्सव, जिसका जो है क्या हो गया है, कंक्लूड कर दिया गया है, जिसे एंड कर दिया गया है। तो तीन दिन लंबा चला माइग्रेटरी बर्ड फेस्टिवल जो भागलपुर बिहार में कंडक्ट किया गया। अगर हम बात करें भागलपुर बिहार की, स्पेशली बिहार की, तो बिहार में जो टाइगर रिजर्व है ध्यान रखना वो कौन सा है, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है। इसके अलावा बहुत सारी बर्ड सेंचुरी है बिहार में जहां पर ये जो है माइग्रेटरी बर्ड्स आती हैं, पलायन करते हुए आती हैं, ठीक है। वहां पे जो है बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं, टूरिस्ट इकट्ठा होते हैं। अब माइग्रेटरी बर्ड्स इंपॉर्टेंट भी रहती हैं क्योंकि वो पॉलिनेशन में मदद करती हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है टूरिस्ट को कहीं ना कहीं क्या करती हैं, अट्रैक्ट करती हैं। माइग्रेटरी बर्ड डे भी सेलिब्रेट किया जाता है, किस कौन सी तारीख को भाई, दस अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड माइग्रेटरी डे। और इस बार की थीम क्या दी गई थी, birds connect world, birds connect world इस बार की थीम भी दी गई थी। तो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व जो है ये लोकेटेड है कहां पर, बिहार में। बर्ड सेंचुरी कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है बिहार में, जहां जहां पर माइग्रेटरी बर्ड्स आती हैं और वो कौन कौन सी है, कंवर झील बर्ड सेंचुरी, बरेलिया झील सलीम अली जुब्बा साहनी बर्ड सेंचुरी और नकटी डैम बर्ड सेंचुरी। ये जो है तीन इंपॉर्टेंट बर्ड सेंचुरीज हैं, कहां पर लोकेटेड है, बिहार में लोकेटेड है। अगर मैं बात करूं तो बिहार स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने तीन दिन का जो है ये माइग्रेटरी बर्ड फेस्टिवल कंडक्ट कराया ग्यारह से लेकर तेरह दिसंबर के बीच में। हंड्रेड्स ऑफ माइग्रेटरी बर्ड्स जो है भागलपुर रीजन में आती हैं विंटर सीजन में, ठीक है। तो विंटर सीजन में बहुत सारे जो है पलायन करती हुई बर्ड्स कहीं ना कहीं जो है शामिल होती हैं, ठीक है। इसका एम क्या रहता है, इसका एम ये रहता है कि कैसे जो है अलग-अलग तरीके का जो फ्लोरा फौना होता है, अलग-अलग तरीके की जो बर्ड्स आ रही हैं उन पर स्टडी करना, लोगों को जो है उस इवेंट से पूरी तरीके से क्या कराना, अवेयर कराना, उसके जो है बायोडाइवर्सिटी और इकोलॉजी को कैसे बचा कर रखना, क्योंकि कहीं ना कहीं जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं वो बहुत ज्यादा मदद करती हैं एनवायरमेंट इकोलॉजी में भी। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं तो आज की न्यूज़पेपर कटिंग जो है वो इंपॉर्टेंट रही है कि कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो है आज उसे क्या किया जाएगा, लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। तो Indian space research organisation ISRO जो है C M S zero one नाम का कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो है 3.41 पीएम में, मतलब अप्रोक्सीमेटली पौने चार बजे जो है इसका क्या करेगा, लॉन्चिंग करने वाला है। तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो है लॉन्च करने वाला है अपनी कम्युनिकेशन सैटेलाइट C M S zero one, ठीक है ना, जो P S L V C fifty से क्या किया जाएगा, लॉन्च किया जाएगा। कहां से, सतीश धवन स्पेस सेंटर, ठीक है ना, सतीश धवन स्पेस सेंटर से इसे क्या किया जाने वाला है, लॉन्च किए जाने वाला है। तो पच्चीस घंटे का जो काउंटडाउन है वो बिगिन हो चुका है, ठीक है, वेडनेसडे को ही बिगिन हो चुका है। अगर मैं बात करूं तो C M S zero one जो है वो फोर्टी सेकेंड नंबर की कम्युनिकेशन सैटेलाइट रहेगी इंडिया की, ठीक है, और ये इंडिया का जो है फिफ्टी टू नंबर का क्या रहा है, मिशन रहा है। तो इसरो जो है अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इवेंट्स कहीं ना कहीं क्या करा रहा है, कंडक्ट करा रहा है। तो C M S zero one जो है कम्युनिकेशन सैटेलाइट उसे क्या किया जाएगा, लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज की तरफ अगर हम बढ़े तो आज जो है इंपॉर्टेंट रहा द हिंदू न्यूज़पेपर में वो ये रहा कि इंडिया जो है दो रैंक नीचे चला गया कहां पर, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में एच में, और इंडिया का रैंक हमने डिस्कस कर लिया कौन सा हो गया है 131, 189 मेंबर कंट्रीज में, ठीक है। 2019 की अगर मैं बात करूं तो ये 2019 का डेटा है, ठीक है, जो अब रिलीज किया गया है। तो ये एचडीआई रैंक जो है 2019 का रिपोर्ट है जो 2020 में आया है, जिसमें इंडिया का रैंक कितना निकल कर आया 131 माइनस टू गया है इंडिया, 129 रैंक हुआ करता था। और अगर हम बात करें तो बहुत सारी कंट्रीज जो हैं, बहुत सारी कंट्रीज जो हैं वो इंडिया से आगे रही, जैसे कि साउथ अफ्रीका सोचो उसका रैंक 114 नंबर पर है, ठीक है। चाइना, ब्राजील, श्रीलंका, रशिया, इसके अलावा नो डाउट पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश जो है वो इंडिया से कहीं ना कहीं क्या है पीछे है। कितने जो है इंडेक्सेस, कितने पैरामीटर्स पर इसे कैलकुलेट किया जा रहा था, तो क्राइटेरिया कितने थे, तीन। इस बार एक्सपेरिमेंट के तौर पर एक प्लानिटरी प्रेशर नाम का क्या किया गया था, क्राइटेरिया को क्या किया गया था, ऐड किया गया था। रिपोर्ट कौन निकालता था, UNDP, United Nation Development Programme, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड था, न्यूयॉर्क में लोकेटेड था, ठीक है ना। तो ये जो है कहा जा रहा है कि 2019 का है, ठीक है। अभी तो है इसमें बहुत ज्यादा कोविड के केसेस के इंपैक्ट को नहीं शामिल किया गया है। तो अगली रिपोर्ट जब आएगी 2021 की, जब 2020 का डेटा निकल कर आएगा, तब और ज्यादा इंपैक्ट जो है कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कतर जो है होस्ट करेगा 2030 के एशियन गेम्स और 2034, 2034 का एडिशन जो है वो कंडक्ट होगा कहां पर, सऊदी अरेबिया में। तो भाई जो है टसल बनी हुई थी कहीं ना कहीं, ठीक है ना, जो कंफर्मेशन नहीं हो पा रही थी, डील स्ट्रक थी बीच में राइवल नेशंस के बीच में। तो कतर जो है वो 2030 का एशियन गेम होस्ट करेगा और 2034 का एशियन गेम जो है वो मिल गया है किससे, सऊदी अरेबिया को। कतर की कैपिटल क्या है, दोहा है। सऊदी अरेबिया की कैपिटल क्या है, रियाद है। तो दोनों अलग अलग कंट्रीज हैं, ठीक है, भले ही दोनों सऊदी कंट्रीज है लेकिन अलग अलग कंट्रीज हैं, ठीक। तो ये जो है बहुत समय से कहीं ना कहीं डील जो है वो स्ट्रक थी, जिस वजह से जो है कंफर्मेशन नहीं मिल पा रहा था, लेकिन आखिरकार जो है ये डिसीजन ले लिया गया है। नेक्स्ट बात करें अगर हम, तो ये बात हमने कर ली है कि नेशनल स्टेडियम जो है वहां पर क्या बनेंगे, अब स्क्वैश कोर्ट्स बनेंगे। और कितने स्क्वैश कोर्ट्स की बात हुई थी भाई, छह स्क्वैश कोर्ट्स की बात हुई थी। तो मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम जो है इंडिया गेट पर, ठीक है, उसमें जो है इनॉग्रेशन हुआ था एशियन गेम्स का सबसे पहली बार 1951 में। तो हॉकी फैसिलिटी के लिए वेल नोन माना जाता है कौन सा, मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम, जिसमें अब जो है स्क्वैश अलग से स्क्वैश कोर्ट रहेंगे, अलग से कोर्ट बनाया जाएगा, ठीक। तो आप जो है स्क्रीन पर देख सकते हो union external minister S Jaishankar, इसके अलावा जो है union sports minister Kiren Rijiju ji जो रहे वो शामिल रहे। कि ये कहा गया कि ये जो है 5.52 करोड़ से इस छह स्क्वैश कोर्ट्स को बनाया जाएगा कहां पर, मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में। जो है एशियन गेम्स की शुरुआत भी यहीं से हुई थी 1951 में। अब जो है इस नेशनल स्टेडियम में स्क्वैश कोर्ट्स भी रहेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं स्क्वैश जो है गेम उसे क्या करना है, आगे बढ़ाना है। तो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के आप जो है डायरेक्टर जनरल को भी स्क्रीन पर दे पा रहे हो। और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल कौन है भाई, संदीप प्रधान जी हैं, जिसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये कुछ अपकमिंग बैचेस हैं जो आने वाले वेडनेसडे से हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को तीन से पांच जो है सीजीएल सीएचएसएल का और तीस दिसंबर मतलब लास्ट वेडनेसडे जो रहेगा दिसंबर का, ठीक है। और लास्ट वेडनेसडे की बात करें तो नए साल की भी बिल्कुल क्या हो जाएगी, शुरुआत हो जाएगी। तो ये कुछ अपकमिंग बैचेस हैं, तो आप बेसिक से पूरा का पूरा पढ़ सकते हो। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए Mahendras डॉट ओ आर जी की वेबसाइट पर क्या कर सकते हो, विजिट कर सकते हो। अब जल्दी से बता दो कि सब लोग एमसीक्यू के लिए रेडी हो कि नहीं, येस और नो फटाफट बता दो। सब लोग जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए रेडी हो गए हो कि नहीं। और भाई तीन सौ से ज्यादा जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, चोरी चोरी चुपके चुपके सेशन को नहीं देखना है, कहाँ जाना है कमेंट बॉक्स में और अपने आंसर देना बिल्कुल स्टार्ट कर देना है। तो पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर और वो ये है, Which state government has recently introduced Unified Development Control and Promotion Regulations for Real Estate? किस राज्य सरकार ने हाल ही में रियल एस्टेट के लिए एकीकृत विकास नियंत्रण और संवर्धन विनियम शुरू किया है? तो यूडीसीपीआर नाम का जो है एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है रियल एस्टेट के लिए। रियल एस्टेट के लिए बात करें, ठीक है, तो किस जो है स्टेट गवर्नमेंट ने इस प्रोग्राम को लॉन्च किया है, नाम है unified development control and promotion regulation. तो रियल एस्टेट में जो लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, बिल्डिंग में जो काम कर रहे हैं, बिल्डर्स हैं जो, उनके लिए एक जो है सिमिलर पॉलिसी रहेगी, चाहे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन हो चाहे जो भी जगह हो, तो सिमिलर पॉलिसी बना दी गई है इस स्कीम के द्वारा रियल एस्टेट के लिए। और किस राज्य ने ऐसा किया है, unified development control and promotion regulations बना दिए हैं, तो वो कौन सा राज्य है, बिल्कुल कौन सा है भाई, महाराष्ट्र है। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की। Brand India mission launch by government of India is being piloted by, Bharat सरकार द्वारा शुरू किए गए ब्रांड इंडिया मिशन को कौन संचालित कर रहा है, किसके द्वारा संचालित किया जा रहा है? ब्रांड इंडिया मिशन में क्या कहा गया है कि इंडिया के अंदर बने जो सामान है, जो प्रोडक्शन हुआ है इंडिया के अंदर, उसे जो है क्या मिले, बढ़ावा मिले। तो कहीं ना कहीं जो है ब्रांड इंडिया मिशन की बात हुई है। अभी तक जो है हम कहते हैं कि ये ब्रांड के कपड़े पहन रहे हैं हम, वो ब्रांड के कपड़े पहन रहे हैं। अब ब्रांड इंडिया मिशन की शुरुआत की गई है कि इंडियन ब्रांड्स रहेंगे, तो कौन जो है इस पूरी योजना को संचालित कर रहा है? ऑप्शन है आपके पास NITI Aayog, ministry of consumer affairs, ministry of agriculture, finance ministry या फिर ministry of commerce and industry. तो बिल्कुल भाई सही आंसर आने लग गए हैं। कौन है वो जो ब्रांड इंडिया मिशन को आगे बढ़ा रहा है आत्मनिर्भर भारत को देखते हुए, वो कौन है? Ministry of commerce and industry. Ministry of commerce and industry, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय जो है इसे आगे बढ़ा रहा है। जल्दी से बता दो कि कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्ट्री किसके पास है, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय किसके पास है भाई? Very good Deepali ma'am, Nikhil sir, Ghanshyam, Alok sir, Shashi Sharad sir, very good, Madhumay Mastu Masti we blog, Ritesh sir, Sangeeta ma'am, Kiranjeet Kaur, Twinkle जो है जुड़ चुकी है हमारे साथ, सोना मैम बहुत बढ़िया, Chhotu Gautam, Kumar Ramashankar, Nisha ma'am very good. Nisha ma'am किसने किया है? Ministry of commerce and industry, ठीक है, ministry of commerce and industry है भाई। जल्दी से बता दो कि वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय किसके पास है। आराम से जो है ऑप्शन को पढ़ना, ठीक है ना किरण मैम, आराम से ऑप्शन को पढ़ना। Ministry of commerce and industry किसके पास है, जल्दी से बता दो भाई। सबका ही गलत हो गया, ठीक है भाई, सबका ही गलत हो गया। नीति आयोग का कंसेप्ट जो था वो अलग था, ठीक है, नीति आयोग ने अलग से रिपोर्ट निकाली थी दो हज़ार पैंतीस वाली, वो हमने देखी थी, व्हाइट पेपर लॉन्च किया था, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Which bank has launched FX for you for forex remittances via internet banking? किस बैंक ने इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से विदेशी मुद्रा प्रेषण के लिए FX for you launch किया है? तो FX for you एक जो है नया पेमेंट ऐप लॉन्च किया है फॉरेक्स रेमिटेंसेस के लिए, मतलब विदेशी मुद्रा प्रेषण के लिए इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू। किस बैंक ने इसकी शुरुआत की है? FX for you, FX मतलब फॉरेक्स की बात होगी। ऑप्शन है Indian Overseas Bank, Canara Bank, Bank of Baroda, State Bank of India या फिर Bank of India. Yes Pawan sir, बिल्कुल बिल्कुल पवन सर, जल्दी जल्दी आंसर देते जाना है पवन सर। बहुत बढ़िया भाई, पीयूष गोयल जी के पास है, वेरी गुड एवरीवन, ठीक है ना। आराम से पढ़ो, आराम से पढ़ो। एफ एक्स फॉर यू जो है फॉरेक्स रेमिटेंसेस जो है आप कर सकते हो इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू। ये फैसिलिटी जो है किस बैंक ने प्रोवाइड की है एफ एक्स फॉर यू नाम की? तो बिल्कुल आंसर आने लग गया, यस निखिल सर का सही था, आंसर आने लग गए हैं। किस बैंक ने चालू की है भाई? केनरा बैंक ने। किस बैंक ने चालू की है? केनरा बैंक ने। केनरा बैंक की अगर हम बात करें तो टुगेदर वी कैन इसकी क्या है, टैगलाइन है। और हेडक्वार्टर कहां पर है केनरा बैंक का? बेंगलुरु में हेडक्वार्टर लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Who among the following has been reappointed as managing director of Kotak Mahindra Bank? निम्नलिखित में से किन्हें कोटक महिंद्रा बैंक का एमडी नियुक्त किया गया है? तीन साल के लिए फिर से जो है इन्हें कोटक महिंद्रा बैंक का एमडी नियुक्त किया गया है। ऑप्शन है प्रकाश आप्टे, दीपक गुप्ता, उदय कोटक, श्रीकांत माधव वैद्य। तो कोटक महिंद्रा बैंक के रीअपॉइंटेड नए एमडी कौन है? तो बिल्कुल ये तो आंसर सबको बन जाएगा, कौन है भाई? उदय कोटक है। कौन है? उदय कोटक है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Who among the following has been honored in the Science and Innovation category in the UN Environment Program Champions of the Earth 2020? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूनिप में Champions of the Earth Award 2020 में विज्ञान और नवाचार श्रेणी में निम्नलिखित में से किसे सम्मानित किया गया है? तो अब देखो साइंस एंड इनोवेशन कैटेगरी में पूछा है। टोटल कितनी कैटेगरीज थी? पांच कैटेगरीज थी। कितने लोगों को अवार्ड दिया गया था? छह लोगों को अवार्ड मिला था। अब इसने पूछ लिया है कि साइंस और इनोवेशन कैटेगरी में जो है क्वेश्चन में पूछा गया है विज्ञान और नवाचार श्रेणी में किसे सम्मानित किया गया इस अवार्ड से, तो वो नो डाउट कौन है? मिंडी लूबर है, ठीक है। अमेरिकन जो है एनवायरमेंटलिस्ट थी, हमने देखा था मिंडी लूबर। तो वो छह के छह नाम जो है आपको कहीं ना कहीं क्या रखने पड़ेंगे, याद रखने पड़ेंगे। कभी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड आ जाएगा, कभी जो है साइंस एंड इनोवेशन पूछ लेगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो है अलग अलग तरीके से उन छह नाम में से बनाए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। Which of the following has launched the fifth and final offshore patrol vessel IGCS Indian Coast Guard guard ship that is Saksham? निम्नलिखित में से किसने पांचवें और अंतिम अपतटीय गश्ती पोत ICGS Indian Coast Guard ship Saksham को लॉन्च किया है? तो इंडियन कोस्ट गार्ड शिप जो है वो लॉन्च की गई है सक्षम नाम की, जो पांचवी और जो है फाइनल ऑफशोर पेट्रोल वेसल रहा है कौन से शिपयार्ड का? ऑप्शन है Hindustan Shipyard Limited, Garden Research and Engineers Limited, Cochin Shipyard Limited या फिर गोवा शिपयार्ड लिमिटेड। तो हाल ही में सक्षम नाम की इंडिया कोस्ट गार्ड शिप जो है लॉन्च की है किसने?
गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने। किसने लॉन्च की है? गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने इसे क्या किया है? लॉन्च किया है, ठीक है ना। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग व्यापारी, very good morning. Next question की तरफ बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। Each year, dash is celebrated as Vijay Divas to commemorate India's victory over Pakistan in 1971. 1971 में भारत की पाकिस्तान में जीत के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष, प्रत्येक वर्ष विजय दिवस जो है कब मनाया जाता है? तो 1971 के उपलक्ष्य में जो है, जो वॉर हुई थी जिसमें इंडिया की विक्ट्री हुई थी पाकिस्तान में और बांग्लादेश को लिबरेशन मिल गई थी, तो 1971 में जो हुआ था ये किस दिन मनाया जाता है विजय दिवस? ऑप्शन है 14 दिसंबर, 15 दिसंबर, 16 दिसंबर या फिर 17 दिसंबर, ठीक है। तो विजय दिवस जो है सेलिब्रेट किया जाता है कब भाई? सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर को मनाया गया था, कल सेलिब्रेट किया गया था, बहुत बढ़िया, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े, बिल्कुल साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो है वो एंटरप्रेन्योर टेक्नोलॉजी पर ही बेस्ड है। Name the Padma Vibhushan awardee and eminent aerospace scientist who passed away recently. Padma Vibhushan awardee और प्रख्यात एरोस्पेस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया है। ऑप्शन है रोडम नरसिम्हन, अस्तार डेबो, बन्नाजी गोविंदचार्य, श्रीपति कंचले जी, ठीक है ना। आपको बताना है कि पद्म विभूषण अवार्डी कौन रहे और एमिनेंट एरोस्पेस साइंटिस्ट जिनका हाल ही में क्या हो गया, निधन हो गया। ऑप्शन है रोडम नरसिम्हन, अस्तार डेबो, बन्नाजी गोविंदचार्य जी या श्रीपति खानचेले। सबका जो है कहीं ना कहीं ऑबिचुरी से सबके सब रिलेटेड है। एमिनेंट एरोस्पेस साइंटिस्ट कौन है इनमें से, वो कौन है? रोडम नरसिम्हन, जिनका हाल ही में क्या हो गया, निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। What is the tagline of Kotak Mahindra Bank? Kotak Mahindra Bank की टैगलाइन क्या है? Smart way to bank, let's make money simple, changing face of prosperity, the name you can bank upon. Kotak Mahindra Bank की टैगलाइन क्या है? हमने हाल ही में देखा कि कोटक महिंद्रा बैंक के जो है 3 सालों के लिए नए एमडी बना दिए गए हैं, फिर से कौन? उदय कोटक। आपको बताना है कोटक महिंद्रा बैंक की टैगलाइन क्या है इसमें से। Smart way to bank with, let's make money simple, the changing face of prosperity, the name you can bank upon. Very good, very good Kiran ma'am, Moni, Shivam sir, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पूजा मैम बहुत बढ़िया, very good. B Maharana, Pawan sir, Nikhil sir बहुत बढ़िया, राहुल सर। नेक्स्ट बता दो जल्दी से, हैदर अली, ठीक है। कोटक महिंद्रा बैंक की टैगलाइन क्या है भाई? बिल्कुल सही, सबके आंसर आने लग गए हैं। कौन सी है? लेट्स मेक मनी सिंपल। कौन सी है tagline? Let's make money simple, Kotak Mahindra Bank की। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Where is the headquarter of UNEP located? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूनिप का मुख्यालय कहां पर स्थित है? यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? ऑप्शन है आपके पास हेलसिंकी, बर्लिन, नायरोबी या फिर Lisbon. UNEP United Nation Environment Programme संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहां पर लोकेटेड है? तो बिल्कुल सही आंसर आने लग गए हैं भाई। कहां पर लोकेटेड है? नायरोबी कीनिया में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? नायरोबी कीनिया में लोकेटेड है। Next question.
Who is the present MD and CEO of Canara Bank? Canara Bank के वर्तमान एमडी और सीईओ कौन है? ऑप्शन है संजीव चड्ढा, अतानु कुमार दास, पल्लव मोहपात्रा, लिंगम वेंकट प्रभाकर या फिर पद्मजा चुंदरू। केनरा बैंक के प्रेजेंट में एमडी और सीईओ कौन है? केनरा बैंक की टैगलाइन क्या थी? Together we can. Headquarter कहां पर था? बेंगलुरु में। और एमडी और सीईओ कौन है? एलवी प्रभाकर हैं। ठीक है, एमडी और सीईओ कौन है? एलवी प्रभाकर जी हैं। अगर मैं बात करूं पद्मजा चुंदरू जी की, तो पद्मजा चुंदरू जी जो बारह पब्लिक सेक्टर बैंक जो बचे हुए हैं मर्जर के बाद, उनमें से ही जो है एक ही ऐसा बैंक है जिसकी एमडी और सीईओ जो है वो फीमेल है, वो है पद्मना चुंदरू जी। किस बैंक की है भाई? इंडियन बैंक की है। किस बैंक की है? इंडियन बैंक की है। बाकी ग्यारह के ग्यारह में जो है एमडी और सीईओ कौन है? मेल्स है। तो पद्मना चुंदरू जी जो है अपने आप में इंपॉर्टेंट रहेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। Great Indian Bustard Sanctuary is a wildlife sanctuary located in which state? Great Indian Bustard अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित एक वन्यजीव अभ्यारण्य है? तो आपको बताना है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड सेंचुरी जो है कहां पर लोकेटेड है। ठीक है, ऑप्शन है राजस्थान, मणिपुर, मध्य प्रदेश, सिक्किम या फिर महाराष्ट्र। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित एक वन्यजीव अभ्यारण्य है? तो बिल्कुल सही आंसर आने लगे हैं। Very good everyone, Abhishek sir, Dilip sir very good, Yadav Pooja, Cheta Saxena बहुत बढ़िया, Kumar Ramshankar very good, Keshav sir, Nikhil sir, Dinesh sir, Cheta very good, very good, Sanjay sir, Bushra, Aman very good, Kamlesh sir. कहाँ पर लोकेटेड है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड सेंचुरी और वो कहाँ पर लोकेटेड है भाई? महाराष्ट्र में लोकेटेड है, इसे ध्यान रखना। कहाँ पर लोकेटेड है? महाराष्ट्र में लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम बढ़े तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। Government of India signed agreement with whom for one million to provide support to Atmanirbhar Bharat Abhiyan through MNREGA scheme to support India's economy recovery from the COVID nineteen. तो बिल्कुल निशा मैम ध्यान रखना कि मनरेगा के साथ जो है भारत सरकार ने कोविड उन्नीस में आर्थिक सुधारों को समर्थन देने के लिए किसके साथ एक हजार मिलियन डॉलर का जो है अग्रीमेंट साइन किया है, तो वो किसके साथ किया है भाई? एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ साइन किया है। किसके साथ साइन किया है? एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ साइन किया है। ठीक है निशा मैम, क्या रहेगा आंसर? एडीबी रहेगा, एशियन डेवलपमेंट बैंक, वहां पे जो है करेक्ट कर लिया जाएगा। क्या रहेगा? एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ इस अग्रीमेंट पर क्या किया गया है? साइन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। Andhra Pradesh Chief Minister Jagan Mohan Reddy called on Union Jal Shakti Minister Gajendra Singh Shekhawat and demand early release of fund to the tune of 55,656 crore for the Polavaram project. Polavaram project is under construction, multipurpose irrigation national project on which river? आपको बताना है कि पोलावरम प्रोजेक्ट जो है ये under construction multipurpose irrigation project है और ये किस रिवर पर जो है बन रहा है। तो पोलावरम परियोजना किस नदी पर निर्माणाधीन बहुक्षेत्रीय सिंचाई राष्ट्रीय परियोजना है? अपने आप में ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। और पोलावरम प्रोजेक्ट जो है किस रिवर पर बन रहा है भाई? गोदावरी रिवर पर आंध्र प्रदेश में। कहां पर? गोदावरी रिवर पर आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। किस नेशन ने जो है सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है अपना एक हैवी लिफ्ट स्पेस रॉकेट जिसका नाम क्या है? अंगारा ए फाइव।
तो अंगारा ए फाइव नाम का जो है अंतरिक्ष रॉकेट जो है सफल प्रशिक्षण किया है किस कंट्री ने, किस राष्ट्र ने? ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया ने, चाइना ने, रशिया ने कि फिर इंडिया ने। तो बिल्कुल इंडिया तो है नहीं, ना ही चाइना है। कौन सी कंट्री है? अंगारा फाइव नाम का जो है स्पेस रॉकेट लॉन्च किया है किसने? रशिया ने। किसने लॉन्च किया है? रशिया ने लॉन्च किया है। Next, Bharti Infratel has received approval from the registrar of company for changing its name to. Bharti Infratel को अपना नाम बदलने के लिए मंजूरी मिल गई है और भारती इंफ्राटेल का नाम जो है अब वो किस नाम से जाना जाएगा? ये मर्जर की बहुत बड़ी प्रोसेस चली है और भारती इंफ्राटेल अब किस नाम से जाना जाएगा? इंडस टावर्स के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, कल जो है मैं देख रही थी कमेंट बॉक्स में बहुत सारे लोग जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर कह रहे थे। किस नाम से जाना जाएगा? ध्यान रखना, इंडस टावर्स के नाम से जाना जाएगा अब किसे? भारती इंफ्राटेल को। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, Which nation for the first time in 10 years had decided to participate in a joint exercise that is Aman 2021 with the NATO members? दस वर्षों में पहली बार किस राष्ट्र ने यह निर्णय लिया है कि नाटो सदस्यों के साथ वो एक संयुक्त अभ्यास, जो अमन नाम का संयुक्त अभ्यास होता है जो नाटो कंट्रीज करती हैं, उसमें भाग लेंगी। तो नाटो क्या है? North Atlantic Treaty Organisation, तीस कंट्रीज जो है शामिल होती हैं इस अमन नाम की ज्वाइंट एक्सरसाइज में। नाटो का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है और कौन सी कंट्री जो है पार्टिसिपेट करेगी इस युद्ध अभ्यास में? अमन नाम के युद्ध अभ्यास में नाटो मेंबर कंट्रीज के साथ इंडिया शामिल नहीं है। ठीक है, और वो कौन सी कंट्री है? रशिया है। कौन सी कंट्री है? रशिया ने यह डिसीजन लिया है कि वो भी अब शामिल होगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें, Which bank has partnered with Aceware to launch Ace Money Micro ATM in Kochi, Kerala that enables money withdrawal from their bank account from the home? Kochi, Kerala में Ace Money Micro ATM शुरू करने के लिए किस बैंक के साथ एसवेयर ने भागीदारी की है जो घर बैठे ही आपको बैंक खाते से पैसा निकालने में सक्षम बनाता है? तो एसवेयर के साथ किस बैंक ने पार्टनरशिप की थी एस मनी माइक्रो एटीएम के लिए कोची केरला में? वो कौन सा बैंक था? ध्यान रखना कौन सा बैंक था? आईसीआईसीआई बैंक था। ये क्वेश्चन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। कौन सा बैंक था? आईसीआईसीआई बैंक था भाई, वेरी गुड। कौन सा बैंक था? आईसीआईसीआई बैंक था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने ये कहा है कि सीएफआईडी नाम का जो है ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाएगा, एक स्पेशलाइज्ड डिपार्टमेंट बनेगा जिसका नाम क्या है? कॉर्पोरेशन फाइनेंस इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट। ठीक है, जो प्रमोटर फ्रॉड होते हैं उससे निपटने के लिए, तो प्रमोटर्स के फ्रॉड से निपटने के लिए किस संगठन ने जो है एक विशेष विभाग जिसे नाम दिया गया है निगम वित्त जांच विभाग CFID, corporation finance investigation department की स्थापना की है। तो बिल्कुल वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है भाई? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स नहीं है, आरबीआई नहीं है, एसोसिएशन ऑफ म्यूचुअल फंड्स नहीं है। किसने घोषित किया है? सेबी ने। किसने घोषित किया है? सेबी ने, securities and exchange board of India ने। हेडक्वार्टर कहां पर है सेबी का? मुंबई में। बना कब था? 1988 में। स्टैट्यूटरी पावर कब मिली थी?
1992 एक्ट के तहत सेबी के अध्यक्ष कौन है? अजय त्यागी जी हैं। और एक बात ध्यान रखना, सेबी से अगर कोई दिक्कत है तो कहाँ पे कंप्लेंट की जा सकती है, तो कौन सा सिस्टम काम करता था सेबी के अंदर, वो कौन सा सिस्टम काम करता था? स्कोर्स काम करता था। तो इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड कोई दिक्कत है तो स्कोर्स में कंप्लेंट, और सीएफआईडी नाम का एक जो है नया डिपार्टमेंट बनाया जाएगा आईपीओ में जो फ्रॉड्स होते हैं उससे निपटने के लिए। Next question, president of International Boxing Association AIIB के कौन नियुक्त किए गए हैं? इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन AIIB के प्रेसिडेंट कौन बन गए हैं? ऑप्शन है ग्रेग बार्कले, अनिका सोरेस्टम, ओमेर क्रेमरेव या फिर Jenna Worldbridge. President of International Boxing Association पूछा है AIIB, Association of International Boxing Association के प्रेसिडेंट जो है किन्हें बना दिया गया है? तो बिल्कुल ये किन्हें बना दिया गया है? उमर क्रेमलेव को। किन्हें बना दिया गया है? उमर क्रेमलेव को। ठीक है, आप स्क्रीन पर देख सकते हो उमर क्रेमलेव को जो नए बनाए हैं एसोसिएशन ऑफ बॉक्सिंग एसोसिएशन के क्या प्रेसिडेंट। तो जैसे जैसे जो है इवेंट चालू होने लग जाएंगे, ओलंपिक्स भी चालू होने लग जाएंगे, वैसे वैसे जो है ऑर्गेनाइजेशन के प्रेसिडेंट क्या होते जाएंगे, चेंज होते जाएंगे। मुझे कोई कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो भाई ग्रेग बार्कले हाल ही में किसके बने थे? इंपॉर्टेंट है, ग्रेग बार्कले जो है हाल ही में किस स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन के नए अध्यक्ष के रूप में चुने गए थे? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे ग्रेग बार्कले। कहीं ना कहीं सारे के सारे ऑप्शन जो है वो रिलेटेड हैं। ठीक है, ग्रेग बार्कले आपको बताना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आरआरबी एनटीपीसी का जो है, आरआरबी एनटीपीसी के लिए आपकी जो है स्पेशल क्लास है, तो जितने भी कैंडिडेट्स ने Railway का फॉर्म फिल किया हुआ है, बिल्कुल 20 दिसंबर को मतलब संडे को लगातार 12 घंटे की नॉन स्टॉप क्लास रहेगी। 6 से 12 में मैं जनवरी से लेकर अभी तक के पूरे current affairs क्या करेंगे हम डिस्कस करेंगे, और दोपहर में 12 से 6 से लेकर आपकी क्या रहेगी रीजनिंग की क्लासेस रहेंगी। ठीक है ना, तो बिल्कुल जुड़ना मत भूलिएगा। आप जितनी देर जो है अटेंड कर पाओ सेशन को, जितनी हिम्मत बांध पाओ, जितना रिवाइज कर पाओ उतना अच्छा। ठीक है, तो फटाफट जो है सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे हम एमसीक्यूज करेंगे, ताकि आपका पूरा एक बार क्या हो जाए, रिविजन हो जाए, जिससे आपको बहुत ज्यादा Railway के एग्जामिनेशन में हेल्प मिल जाए। एक सेशन होगा, उसके बाद अगर और रिक्वायरमेंट पड़ेगी तो और सेशंस भी लेकर आएंगे, लेकिन टारगेट ये है कि पूरे साल का current affairs जो है आपके क्या हो जाने चाहिए, कवर अप हो जाने चाहिए जितने भी इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, और जो है अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप जो है टेलीग्राम पे सिलेक्शन विद चांदनी या फिर जीए Mahendras लाइव के नाम के सर्च करके मेरे साथ टेलीग्राम पर जुड़ सकते हो, और ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल्स हैं ये सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, पीडीएफ जो है, डाउट, दुख, परेशानी सब कुछ जो है आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, बिल्कुल डिस्कस कर सकते हो। आज के सेशन को यहीं पे एंड करेंगे। जितने भी कैंडिडेट्स नए जुड़े हुए थे सबसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। भाई जाते जाते सेशन को लाइक करते जाइएगा, और कोई भी डाउट हो तो बिल्कुल टेलीग्राम पे पिंग कर लीजिएगा। Thank you very much to all of you. सब लोग अपना ध्यान रखना, सुरक्षित रहना, अपने और अपने परिवार का ध्यान रखना। 7:30 से एडिटोरियल सेशन जो है वो स्टार्ट हो चुका होगा, तो बिल्कुल आप जुड़ जाइएगा। Have a nice day to all of you. Bye bye guys, take care, जय हिंद।